पहले सवाल आया, फिर यहाँ पे चार ऑप्शन आएँगे। जैसे चार ऑप्शन खत्म होंगे, आपका यहाँ पे टाइमर शुरू होगा और टाइमर खत्म होगा तो यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाएगा। बस आपको Copy-Paste करना है। अगर आपके पास कॉपीराइट फ्री सवाल जवाब है, आप Copy-Paste करिए, पाँच मिनट के अंदर आपका एक वीडियो बन जाएगा। तो वीडियो कैसे बनाना, चलिए मैं आपको वो दिखा देता हूँ। हेलो दोस्तों, मैं फैयाज़ और आप देख रहे हैं Hindi Tech Videos. आज आपके लिए मैं कमाल का पावर पॉइंट टेम्पलेट लेके आया हूँ, जिसकी मदद से आप एक ऐसे वीडियो बना सकते हैं जिसमें लाखों के संख्या में व्यू आते हैं और आप यूट्यूब से बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। अगर आप यूट्यूब पे जी के वीडियो सर्च करिए, आपको ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जिस पे करोड़ों के व्यू हैं और उनके जो चैनल है उन पे लाखों सब्सक्राइबर्स भरे पड़े हैं। और ये चैनल ज़्यादा पुराने नहीं है, दो से चार महीने के अंदर इन चैनलों पर लाखों के व्यूज़ आते हैं और ये लाखों रुपये यूट्यूब से कमाते हैं। तो अगर आप भी कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि ये काम सिर्फ Copy-Paste वाला है। यहाँ पे आपको सिर्फ Copy-Paste करना है, वीडियो बनके रेडी हो जाएगी। देखिए यहाँ पे मैंने तीन पावर पॉइंट टेम्पलेट बनाया है, आपको मैं दिखा देता हूँ बारी बारी से। ये तीन कलर में है, यहाँ पे देखिए रेड हो गया और एक मैं और दिखा देता हूँ ये ब्लू हो गया और एक और मैं दिखाता हूँ ये है डार्क ब्लू। ये कैसे वर्क करता है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह से ये दिखता है, यहाँ पे सवाल आता है और यहाँ पे इसके चार ऑप्शन आते हैं। देखिए पहले सवाल आया, फिर यहाँ पे चार ऑप्शन आएंगे। जैसे चार ऑप्शन खत्म होंगे आपका यहाँ पे टाइमर शुरू होगा और टाइमर खत्म होगा तो यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाएगा। बस आपको Copy-Paste करना है। अगर आपके पास कॉपीराइट फ्री सवाल जवाब है, आप Copy-Paste करिए, पाँच मिनट के अंदर आपका एक वीडियो बन जाएगा। तो वीडियो कैसे बनाना चलिए मैं आपको वो दिखा देता हूँ। जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ये ओपन होके आएगा। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको एक स्लाइड दिखेगा यहाँ पे, और ये सामने आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका सवाल है, जो ये ऊपर लिखा है टॉप जी के क्वेश्चन, ये आपका सवाल है, या आपका हेडिंग है, सॉरी हेडिंग है, और ये आपका सवाल है यहाँ पे, और ये आपके चार ऑप्शन है, यहाँ पे ये आपका टाइमर है। तो इन सबको कैसे एडिट करना है, यहाँ पे सवाल एडिट करने के लिए सिंपली क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करना है, कंट्रोल ए दबाना है और यहाँ से बैक स्पेस दबा के सारी चीज़ों को डिलीट कर देना है। उसके बाद आपको अपना सवाल यहाँ पर टाइप करना है, या फिर अगर आपके पास कॉपीराइट फ्री सवाल जवाब हैं तो वहाँ से आप Copy-Paste भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, मान लीजिए कि ये सवाल है। अब देखिए अगर आपने कोई सवाल लिया, वो सवाल बहुत बड़ा है और ये दो तीन लाइन के अंदर आपका सवाल आ गया, बहुत बड़ा हो गया, बहुत नीचे तक आ गया, तो फॉन्ट के साइज़ को छोटा करके आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। कैसे? यहाँ ऊपर देखिए ये जो पैनल है ये फॉन्ट को कंट्रोल करने वाला पैनल है, यहाँ से आप फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं और यहाँ से यहाँ तक में आप फॉन्ट के साइज़ को चेंज कर सकते हैं। यहाँ फॉन्ट को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या फिर शेडो लगा सकते हैं और यहाँ पे जो लिखावट है, जो फॉन्ट है, जो टेक्स्ट है, उसके कलर को आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए जैसे यहाँ पे नीचे सवाल सेलेक्टेड है, अब मैं इसको क्लिक करूंगा तो देखिए फ़ॉन्ट का साइज़ छोटा हो गया, सवाल एक लाइन का हो गया। अगर आपका सवाल छोटा है तो फ़ॉन्ट के साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा के आप इस तरह से अपने सवाल को यहाँ पे भरा पूरा दिखा सकते हैं। यहाँ से आप फ़ॉन्ट के कलर को चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे ये मैं यहाँ पे रेड कर देता हूँ, ये रेड हो गया।
अब आप चाहते हैं कि किस कोई जो इसमें एक शब्द है वो दूसरे कलर का है, तो यहाँ मान लीजिए कि जासूस को हमें हाईलाइट कराना है, तो सिंपली हम जासूस को सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ फॉन्ट में जाएंगे और इसे हम कोई दूसरा कलर दे देंगे। जैसे यहाँ मैं ब्लू दे देता हूँ, देखिए अभी ये दूसरे कलर का हो गया। इसी तरह आप जितने चाहें उतने जो फॉन्ट है उनको आप यहाँ पे अलग-अलग कलर दे सकते हैं और वो अलग-अलग कलर में यहाँ पे शो होंगे। तो ये हो गया फॉन्ट का। उसके बाद यहाँ पे जो आंसर है सिंपली जैसे आपने क्वेश्चन को चेंज किया था सिंपली आपको ऐसे ही आंसर चेंज करना है, कंट्रोल ए दबाना है, डिलीट करना है, अपना दूसरा आंसर यहाँ पे टाइप कर देना है। आपको चारों आंसर ठीक इसी प्रकार से यहाँ पे एडिट करना है। अगर इसका फॉन्ट का साइज़ छोटा करना है तो सेलेक्ट करेंगे और जैसे आपने सवाल का फॉन्ट का साइज़ छोटा किया था वैसे ही इसके भी फॉन्ट के साइज़ को छोटा कर सकते हैं। यहाँ से इसको इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, यहाँ पे इसमें शेडो लगा सकते हैं, यहाँ से बोल्ड अनबोल्ड कर सकते हैं, सारी कंट्रोल आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। अब देखिए चारों आपने सवाल लिख लिया, सवाल Copy-Paste किया फिर टाइप किया, चारों ऑप्शन यहाँ पे लिख लिए। अब जो भी राइट आंसर है उसको सिंपली ये जो ग्रीन टिक है इसको आपको राइट आंसर के सामने ले जाके बस छोड़ देना है बस, और आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका ये एक स्लाइड बन के तैयार हो गया। अगले स्लाइड के लिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में जाइए और यहाँ पे न्यू स्लाइड को क्लिक करिए। देखिए अगला स्लाइड आपका बन के यहाँ पे तैयार हो जाएगा, लेकिन इसमें आपको टाइमर देखने को नहीं मिलेगा। तो फिर हम क्या करेंगे, इसको डिलीट करते हैं और पहले वाले स्लाइड को एक बार क्लिक करते हैं, कंट्रोल डी दबा देते हैं। जैसे ही कंट्रोल डी दबाइएगा इसका एक डुप्लीकेट बन जाएगा और फिर वापस इसमें आपको सवाल जवाब चेंज कर लेने हैं। तो जितने भी स्लाइड आपको बनाने हैं, जितने भी सवाल लेने हैं, मान लीजिए कि आपको अपने वीडियो में दस सवाल लेने हैं तो आप दस स्लाइड पहले यहाँ पे बना लेंगे। कंट्रोल डुप्लीकेट, कंट्रोल डी दबा के, कंट्रोल डी दबा के डुप्लीकेट, दस सवाल बना लेंगे। फिर सारे सवाल को यहाँ पे और उसके आंसर को चेंज कर लेंगे और हर राइट आंसर को उसके हिसाब से अलग-अलग रख देंगे। किसी में ए रहेगा, किसी में बी रहेगा, किसी में सी रहेगा, अलग-अलग यहाँ पे आप यहाँ पे इसको रख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि जो ये ऊपर लिखा हुआ है टॉप टेन जी के क्वेश्चन और ये एट द रेट का निशान है, उसके बाद हार्ड क्विज लिखा हुआ है, या फिर नीचे जो ये लिखा हुआ है please like share and subscribe my channel, इसको एडिट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये एडिटेबल नहीं है। तो अगर आप भी चाहते हैं इसको एडिट करना है या फिर इसको अलग-अलग कलर में करना है, जो बैकग्राउंड है इसका कलर बदल देना, तो आप कैसे करेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ इसी वीडियो में। आपको आप इस एक टेम्पलेट की मदद से एक हज़ार टेम्पलेट बना सकते हैं और अलग-अलग टेम्पलेट के लिए अलग-अलग वीडियो बना सकते हैं। देखिए जब आप ओपन करेंगे कुछ इस तरह से आपके सामने आएगा। सबसे पहले आपको ऊपर यहाँ पे व्यू का ऑप्शन आएगा। देखिए व्यू लिखा हुआ है, सिंपली आप इसे क्लिक करेंगे। व्यू को क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा स्लाइड मास्टर। आपको सिंपली यहाँ पे स्लाइड मास्टर को क्लिक कर देना है। जैसे ही स्लाइड मास्टर को क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। लेफ्ट साइड में आपको ये दो चीज़ें दिखेंगी, उन्हें कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। अब यहाँ पे आप उन चीज़ों को एडिट कर सकते हैं जो आप पहले नहीं कर पा रहे थे और जिनको पहले एडिट कर रहे थे वो चीज़ें यहाँ पे नहीं दिखेंगी। जैसे यहाँ पे आपको सवाल नहीं दिखेगा, चारों ऑप्शन नहीं दिखेंगे और यहाँ पे टाइमर नहीं दिखेगा। ये सारी चीज़ें आपको नहीं दिखेंगी और वो चीज़ें दिखेंगी जिनको आप पहले एडिट नहीं कर पाते थे। तो देखिए यहाँ पे टॉप टेन जी के क्वेश्चन लिखा है तो आप इसको बदल सकते हैं। यहाँ पे टॉप टेन के जगह टॉप हंड्रेड लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टॉप हंड्रेड। अब देखिए जैसे टॉप हंड्रेड लिखा हूँ तो ये दो लाइन में हो गया, नीचे आ गया, ये पूरे साइज़ में आ नहीं रहा है। तो एक बार क्या करेंगे, कंट्रोल ए दबाएंगे और यहाँ से ऊपर होम को क्लिक करेंगे और इसके फॉन्ट के साइज़ को छोटा कर देंगे। जैसे ही फॉन्ट के साइज़ को छोटा करेंगे ये वहाँ पर सेट हो गया। जो हार्ड क्विज लिखा है आप इसको डिलीट करके यहाँ पे अपना हिसाब से कोई टेक्स्ट लिख सकते हैं, अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं, या फिर रेलवे जी के जी एस इस तरह से जो भी चाहें वो लिख सकते हैं। यहाँ पे नीचे जो क्वेश्चन लिखा है आप इसे चेंज कर सकते हैं, ए बी सी डी लिखा है इसे आप वन टू थ्री कर सकते हैं, या फिर इनके फॉन्ट के स्टाइल को बदल सकते हैं, या फिर इनके कलर को बदल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं इसको रेड करना चाहूँ तो यहाँ पे मैं इसको रेड कर सकता हूँ, देखिए कुछ इस तरह से रेड कर सकता हूँ। ठीक इसी प्रकार नीचे जो please like share and subscribe my channel लिखा है आप इसे भी बदल सकते हैं या फिर इसके कलर को भी बदल सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद अगर आप इस फॉन्ट को, इस कलर को, बैकग्राउंड को बदलना चाहते हैं, ब्लू ब्लू जो दिख रहा है इसको बदलना चाहते हैं, तो देखिए उसके लिए क्या करना है, बिल्कुल ऊपर कोने में, बिल्कुल ऊपर कोने में आपको एक बार टैप करना है। एक बार टैप करेंगे कोने में, उसके बाद यहाँ ऊपर देखिए शेप फॉर्मेट आपको लिखा मिल जाएगा, शेप फॉर्मेट। तो सिंपली आपको शेप फॉर्मेट को क्लिक करना है और यहाँ पे शेप फिल है, शेप फिल को क्लिक करना है और यहाँ पे आप जो कलर इसमें डालना चाहते हैं वो कलर यहाँ पे आप सेलेक्ट करिए। उसके बाद यहाँ ये जो ब्लू दिख रहा है, कौन सा ब्लू, यहाँ पे देखिए जो बॉर्डर ब्लू दिख रहा है ना, इस वाले बॉर्डर पे आपको एक बार क्लिक करना है, बॉर्डर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्लिक करना है शेप आउटलाइन। देखिए ये शेप आउटलाइन है, इसे क्लिक करना है और यहाँ से आप रेड कलर कर दीजिए, जिस कलर को ऊपर रखिएगा उस कलर को नीचे कर दीजिए। फिर यहाँ नीचे वाले को एक बार क्लिक करिए और यहाँ पे शेप फिल को क्लिक करिए और यहाँ से वही कलर ले लीजिए, रेड ले लीजिए। ये देखिए ये रेड कलर का हो गया। इस तरह से आप चाहें तो इसके जितने चाहें उतने कलर बना सकते हैं। इसके अलावा जो ये बीच का वाइट है आप इसको भी बदल सकते हैं। इसके लिए इसमें राइट क्लिक करिए, फॉर्मेट बैकग्राउंड को क्लिक करिए और यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन दिखेगा। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपको ये कलर का ऑप्शन दिख रहा है, तो कलर के ऑप्शन में इस वाले को आपको क्लिक करना है। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपके सामने पूरे कलर का पैनल आ जाएगा। आप यहाँ से इसमें कोई भी कलर डाल सकते हैं, ये देखिए कुछ इस तरह से, या फिर आप इस तरह से जो भी चाहे आप इसमें अपना मनचाहा कलर यहाँ पे भर सकते हैं, डाल सकते हैं और एक शानदार वीडियो यहाँ पे बना सकते हैं, एक शानदार टेम्पलेट अपने पसंद का बना सकते हैं। जब ये सारी चीज़ें हो जाए, मान लीजिए कि आपने ये कलर वलर बदलाव कर दिया, तब आपको यहाँ से बाहर निकला है। बाहर निकलने के लिए वापस आपको कहाँ जाना है, यहाँ व्यू पे जाना है, या फिर ये क्लोज मास्टर व्यू, यहाँ पे क्लोज मास्टर व्यू, यहाँ पे इसे क्लिक कर देना है। अगर मान लीजिए क्लोज मास्टर व्यू आपके अंदर नहीं आ रहा है, आपके कंप्यूटर में नहीं दिख रहा है, तो आप सिंपली इस व्यू को क्लिक करेंगे, यहाँ व्यू को क्लिक करेंगे और व्यू को क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको नॉर्मल दिख जाएगा। आप यहाँ सिंपली नॉर्मल को क्लिक करेंगे, जैसे ही नॉर्मल को क्लिक करेंगे देखिए वो सारे बदलाव यहाँ पे आपको दिखने लगे। अब यहाँ पे आप ये टॉप टेन हंड्रेड जी के क्वेश्चन लिखा है, इसे आप एडिट नहीं कर सकते, हार्ड क्विज को एडिट नहीं कर सकते या फिर कलर नहीं बदल सकते। बस अब आप यहाँ पे क्वेश्चन और आंसर को यहाँ पे आप एडिट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको अपनी ये एडिटिंग करनी है।
अब मान लीजिए आपने 10 स्लाइड लिया, 10 सवाल जवाब ले लिए, आपके 10 स्लाइड बन के यहाँ तैयार हो गए। कंट्रोल डी दबा के मैं दिखा देता हूँ। मान लीजिए कि ये 10 सवाल बन के तैयार हो गए। अब जब सारी चीज़ें हो गई तो आपको क्या करना है, अपने कंप्यूटर का स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर लेना है। कंप्यूटर का स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करने के बाद अपना एक माइक अपने कंप्यूटर के साथ अटैच कर लेना है। जैसे अभी मेरे इस सिस्टम में अभी स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन है, माइक लगा हुआ है। उसके बाद सबसे ऊपर यहाँ आपको क्लिक करना है। जैसा आप यहाँ क्लिक करेंगे तो पहला स्लाइड यहाँ पे आ जाएगा। एक बार आपको इंटर बटन दबाना है। एक बार इंटर बटन दबाएंगे आपका सवाल आ जाएगा, इसके चारों ऑप्शन अपने आप आ जाएंगे। एक ही बार दबाने से सारी चीज़ें आ जाएंगी। यहाँ पे अब आपको अपना वॉइस ओवर करना है। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही दूसरी बार एंटर बटन दबाएंगे ये टाइमर शुरू हो जाएगा और टाइमर खत्म होने के बाद अपने आप राइट आंसर वाला टिक आ जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यानी एक स्लाइड में आपको सिर्फ दो बार एंटर बटन दबाना है। फिर एंटर बटन दबाएंगे तो नेक्स्ट स्लाइड आ जाएगा। उसके बाद एक बार एंटर दबाएंगे तो यहाँ पे सवाल आ जाएगा और चारों ऑप्शन आ जाएंगे। एक ही बार एंटर दबाने से सवाल और चारों ऑप्शन आते हैं। उसके बाद अगला एंटर जैसे ही दबाएंगे आपका टाइमर शुरू होगा और यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा। बीच में आपको वॉइस ओवर करना है तो वॉइस ओवर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर वॉइस ओवर नहीं करना है तो आप इसमें एक बैकग्राउंड म्यूजिक डाल सकते हैं एडिटिंग के टाइम और आप इसको अपलोड कर सकते हैं। यानी कि बिना आवाज़ के आप इसको प्ले करते जाइए, वीडियो रिकॉर्ड करते जाइए। उसके बाद जब आप इसको एडिट करिएगा तो वहाँ पे एक बैकग्राउंड म्यूजिक डाल दीजिए या फिर वहाँ भी आप चाहें तो वॉइस ओवर कर सकते हैं। और जब आपकी पूरी स्लाइड प्ले हो जाए, पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाए तो यहाँ से एस्केप बटन दबाइए, अपने वीडियो को सेव करिए, थोड़ी सी एडिटिंग करिए और उसके बाद इसको यूट्यूब पे अपलोड कर दीजिए। आगे फिर वीडियो बनाने के लिए यहाँ फाइल को क्लिक करिए, यहाँ पे सेव एज को क्लिक करिए, यहाँ से आप डेस्कटॉप सेलेक्ट करिए और इसको अपने डेस्कटॉप पे सेव कर दीजिए ताकि फिर बाद में इसका इस्तेमाल आप कर सके कलर चेंज करके। तो आप इस एक टेम्पलेट की मदद से बहुत सारा वीडियो बना सकते हैं और यूट्यूब से बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। इस टेम्पलेट को डाउनलोड कैसे करना है, देखिए बहुत आसान है, बहुत सिंपल है इस टेम्पलेट को डाउनलोड करना। आप ये बिल्कुल फ्री में आपको मिल जाएगा, जो इसमें फोटो के इस्तेमाल हुए, जैसे एक इमोजी इस्तेमाल हुआ है, एक ग्रीन टिक इस्तेमाल हुआ है और ऊपर एक जो एट द रेट का शाइन है वो इस्तेमाल हुआ है। ये तीनों फोटो जो हैं ये कॉपीराइट फ्री है, पिक्साबे से मैंने डाउनलोड किया था तो इसमें कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। बाकी ये सारा डिज़ाइन मैंने बनाया तो कॉपीराइट का कोई यहाँ पे इशू आपको नहीं होने वाला है। ये मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे और ऐसे बहुत सारे टेम्पलेट मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे फ्री में दिए हैं। अगर आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर मैं ऐसे बहुत सारे टेम्पलेट हमेशा देते रहता हूँ। इसके अलावा बहुत सारे ग्रीन स्क्रीन वीडियो और बाकी चीज़ें भी मैं देता रहता हूँ, वहाँ से आप सबको मुफ्त में डाउनलोड कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, डाउनलोड करिए, वीडियो बनाइए, क्योंकि ऐसे वीडियो की डिमांड यूट्यूब पर भी बहुत है और इस पर बहुत ज़्यादा व्यू आते हैं। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप इस तरह के वीडियो बनाते हैं तो जो आप यहाँ पे सवाल जवाब लेते हैं वो इंटरेस्टिंग सवाल जवाब होने चाहिए। आप ये मत लीजिए कि हड़प्पा की खुदाई में क्या मिला और ये मत लीजिए कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा कब हुआ। आप ऐसे नहीं, सवाल ऐसे लीजिए कि ए के फोर्टी सेवन कब बना, इस तरह के सवाल लीजिए। ऐसे सवाल जो पब्लिक को मतलब पढ़ने पे मजबूर हो जाए, एक आम आदमी भी पढ़े, ऐसा नहीं कि कोई पढ़ने लिखने वाला ही बस पढ़े, एक आम आदमी को भी सवाल में इंटरेस्ट हो, ऐसे कुछ सवाल लीजिए तो वो ज़्यादा आपको व्यू मिलेगा इस वीडियो पर ज़्यादा। जैसे ताजमहल को बनने में कितना टाइम लगा, ताजमहल को बनने में कितने पैसे लगे, लाल किला को बनाने में कितने साल लगे, इस तरह के इंटरेस्टिंग सवाल लीजिएगा तो उसके बहुत ज़्यादा आपको व्यू मिलने वाले, बहुत ज़्यादा आपको अर्निंग होने वाली यूट्यूब से, बहुत ज़्यादा आप कमाई करने वाले। तो ये वीडियो, ये टेम्पलेट आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।